Hello guys, welcome back to trade strategies. आज हम लोग जानने वाले हैं कहीं ना कहीं किस तरीके से हम कल stocks को फाइंड करें, किस तरीके से नेक्स्ट डे intraday सेशन में हमें कौन-कौन से stocks में ट्रेड करना है, कौन से stocks में हमें मूव देखने के लिए मिल सकता है और किस लेवल पे हमें किसी एक पर्टिकुलर stock में ट्रेड करना चाहिए, कहीं ना कहीं आज हम लोग उसके बारे में जानने वाले हैं। तो फटाफट से मैं आपको ले चलता हूं लॉजिक के ऊपर कि किस तरीके से आपको चूज करना है कि नेक्स्ट डे में, आने वाले दिन में आपको कैसे अपनी प्रिपरेशन करके रखनी है कि कौन से stock में आपको एंटर करना है, किस stock से आपको कोई मतलब नहीं होना चाहिए। तो सबसे पहली बात, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जो आपको समझ लेनी वो ये है कि आपको अगर पता करना है कि intraday trading में कौन से stock को ट्रेड करना है, तो एक बेसिक कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे ध्यान रखना है और वो कॉन्सेप्ट है कहीं ना कहीं कि आपको कौन से stock में मूव देखने को मिला है। अगर हम बात करें प्रीवियस डे में, कहने का मतलब क्या है कि अगर आप अज्यूम कर लीजिए आज 4 तारीख है, आपने आज फाइंड कर लेना है कि मार्केट में कौन है टॉप गेनर या लूजर। आपको ये पता कर लेना है कि मार्केट में आज के दिन में कौन सा जो stock है वो टॉप गेनर में रहा है, कौन सा stock जो है वो टॉप लूजर में रहा है। अगर मैं बात करके चलूं तो यहाँ पे हम लेके चल रहे हैं निफ्टी के कहीं ना कहीं stocks. तो निफ्टी 50 में हमें देखने के लिए मिलते हैं 50 stocks. 50 stock में से आपको एनएसई की वेबसाइट पे जाके चेक कर लेना है। अगर हम बात करें एनएसई की वेबसाइट की तो वहां पे आपको देखने के लिए मिलते हैं top 5 gainers as well as top 5 losers, आपको मेन वेबसाइट पे देखने के लिए मिल जाते हैं। तो आपको यहाँ पे एक चीज का ध्यान रखना है कि जो भी टॉप 5 में आ रहे हैं, 5 plus as well as 5 minus, जो 5 टॉपर हैं एज वेल एज 5 जो सबसे ज्यादा stocks टूट गए हैं, आपको उनकी लिस्ट निकाल के रख लेनी है। ये हो गया फर्स्ट स्टेप, ये हमारा फर्स्ट स्टेप है। आपको देखिए सिंपल सिंपल सा ये नहीं करना है कि मार्केट में जो भी टॉप गेनर या फिर लूजर है तो अगले दिन आपने उसे बाय कर लिया, सेल कर दिया, इतना आसान नहीं है। बट आपको इसमें और भी रूल्स को ऐड करना है, जैसे कि आपको इसके अलावा देखना है, पहला आपने कर लिया कि stocks को निकाल लिया, अब आपको उसकी ट्रेंड एनालिसिस करनी है। आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि stock में जो मूव आया है वो रिलेटिवली किस जगह आया है, ये आपको पता होना चाहिए कि मार्केट में ट्रेंड क्या चल रहा है एक पर्टिकुलर stock का और मूव किस जगह आ रहा है। अगर आपने ये असरटेन करा कि मार्केट में ट्रेंड सही डायरेक्शन में जा रहा है, जिस डायरेक्शन में मूव देखने के लिए मिला, तो डेफिनेटली वहां पे जो प्रोबेबिलिटी है सही होने की बहुत ज्यादा हो जाती है। साथ ही साथ में आपको देखना पड़ेगा यहाँ पे जो सपोर्ट रेजिस्टेंस stock है वो किस तरीके से बनाता हुआ चल रहा है, किस तरीके से हमें देखने के लिए मिल रही है supply as well as demand zone जो मार्केट में बन रही है एक पर्टिकुलर stock की। साथ ही साथ में जो चीज आपको ऑब्जर्व करनी है वो ऑब्जर्व करनी है कि मार्केट में हम प्ले करेंगे ब्रेकआउट के लिए या फिर ब्रेकडाउन के लिए। जाहिर सी बात है अगर हम देखें तो मार्केट में अगर हम देखने वाले हैं कि जो stocks ने सबसे ज्यादा बेहतरीन परफॉर्म किया है तो वहां पे हम ब्रेकआउट ट्रेड कर सकते हैं। साथ ही साथ में जो stock ने वीक परफॉर्म किया है, जो stock लूजर्स में है, कहीं ना कहीं हम उसमें ब्रेकडाउन का ट्रेड भी कर सकते हैं। तो आपने इस तरीके से देखा किस तरीके से हमने नंबर 1 स्टेप stocks को आइडेंटिफाई किया, नंबर 2 स्टेप उनके ट्रेंड को हमने समझा, नंबर थर्ड स्टेप हमने देखा कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस क्या है, नंबर 4 स्टेप हमने जाना कि वहां हमें ब्रेकआउट ट्रेड करना है या फिर ब्रेकडाउन ट्रेड करना है। तो चलिए मैं आपको एक डायग्राम के थ्रू समझाता हूं कि क्या मैं एग्जैक्टली यहाँ पे समझाना चाह रहा हूं और किस तरीके से हमें देखना है मार्केट में किसी भी stock की पर्टिकुलर पोजीशन को। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैंने एक डायग्राम बना रखा है, कहीं ना कहीं ये बेसिक सा यहाँ पे आपको ट्रेंड का डायग्राम दिख रहा है।
कहीं ना कहीं अप ट्रेंड हमें इस तरीके से देखने के लिए मिलता है जहां पे series of higher highs as well as series of lower higher lows देखने के लिए मिलते हैं। तो यहाँ पे ये हो गया हाई, यहाँ पे हो गया हायर हाई, साथ ही साथ में ये लो, यहाँ पे हायर लो। तो इस तरीके से आपको ऑब्जर्व हो रहा है कि मार्केट में एक अप ट्रेंड बना हुआ है। अब यहाँ पे intraday में हमें कहाँ पे ट्रेड करना है, कहाँ पे ट्रेड नहीं करना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखिए जो हाई प्रोबेबिलिटी है ट्रेड करने की वो कहाँ है ट्रेंड में, जब मार्केट ने अपने जो ट्रेंड का रिट्रेसमेंट दिया, कहीं ना कहीं प्रीवियस हाई के पास मार्केट आया, तो वहां पे एक हाई प्रोबेबिलिटी रहती है कि मार्केट अगले दिन वहां से बाउंस देगा, नंबर वन। नंबर टू, अगर मार्केट ने ब्रेकआउट दिया है या ब्रेकआउट से पहले एक बड़ा सा कैंडल बनाए, या तो मार्केट ब्रेकआउट के टाइम एक बड़ा सा कैंडल बनाए intraday में अगर मैं बात करूं टॉप गेनर्स में आ जाए, या फिर वो ब्रेकआउट से इमीडिएटली पहले एक ऐसा मूव दे दे जिससे वो टॉप गेनर्स में आ रहा है, तो डेफिनेटली आप लोगों को वहां पे intraday सेशन में मूव देखने के लिए मिल सकता है। एक और थीसिस हम लोग यहाँ पे कहीं ना कहीं यूज कर रहे हैं या फिर एक डॉक्ट्रिन हम लोग यूज कर रहे हैं, वो क्या है कि ऑलवेज बाई, आप उस चीज को बाई करिए जो स्ट्रांग है कंपेरेटिवली, और आप उसे सेल करिए कहीं ना कहीं जो वीक है मार्केट से। ये एक थंब रूल है जो आपका यहाँ पे अप्लाई होते हुए दिखेगा आपको, और इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत हाई होती है। और ये हम कंपैरिजन किससे कर रहे हैं, निफ्टी 50 से। निफ्टी 50 हमें कहीं ना कहीं ब्रॉड मार्केट का आइडिया देता है, तो ब्रॉड मार्केट से जो स्ट्रांग है वही टॉप गेनर में आएगा, और जो ब्रॉड मार्केट से वीक है वही यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलेगा टॉप लूजर्स में। तो इस तरीके से आप लोगों को क्या करना है, जो स्ट्रांग है मार्केट से उसे बाई करने के लिए देखना है, और जो वीक है मार्केट से उसे हमें सेल करने के लिए देखना है। तो आप लोगों ने क्या सीखा, आप लोगों ने सीखा सिंपल सी चीज है, आप एनएसई की वेबसाइट पर जाइए, वहां पे आपको देखने के लिए मिलेंगे 5 topper as well as 5 losers. उसके बाद आपको उन पर्टिकुलर stocks की स्टडी करके निकाल लेने अपने लेवल्स, और साथ ही साथ में आप लोग वहां पे intraday में अपनी ट्रेड बना सकते हैं। और जो भी आप ट्रेड करें वहां पे आपको देखते हुए चलना है कि आपका रिस्क रिवॉर्ड मेंटेन होना चाहिए। अगर हम stocks की बात करें तो one is to one point five तो आप मिनिमम लेके चलिए कि अगर आप रिस्क ले रहे हैं एक रुपए का तो आपको रिवॉर्ड मिलना चाहिए एक दशमलव पांच रुपए का। साथ ही साथ में आपको देखना है रिस्क मैनेजमेंट आपको करते हुए चलना है, और 2% से ज़्यादा आपको यहाँ पे पर ट्रेड में रिस्क नहीं लेना है। अब यहाँ पे हम लोगों ने बात करी stocks को कैसे आइडेंटिफाई करना है, किस तरीके से हमें प्ले करना है। निफ्टी 50 के जो stocks है वहां पे हमें डेरिवेटिव्स भी देखने के लिए मिल जाते हैं, तो ऑप्शन में भी ट्रेड किया जा सकता है, साथ ही साथ में फ्यूचर्स में भी एंट्री ली जा सकती है। ऑन द अदर साइड अगर मैं बात करूं ब्रॉड मार्केट की, अगर मैं बात करूं निफ्टी 500 की, निफ्टी 500 की अगर मैं बात करूं तो वहां पे आपको कैश के stocks मिल जाते हैं। कहीं ना कहीं एफएनओ के 200 stocks प्लस 300 stock आपको ऐसे मिल जाएंगे जो कैश में रहते हैं, कहीं ना कहीं उनमें वॉल्यूम भी अच्छा देखने के लिए मिलता है। अगर मैं intraday सेगमेंट की बात करके चल रहा हूं तो उन stock को भी आप कर सकते हैं ट्रेड। आने वाले नेक्स्ट वीडियो में इसी सीरीज में मैं आपको बताने वाला हूं किस तरीके से एक स्कैनर का यूज करते हुए, किस तरीके से स्कैनर का यूज करते हुए हम लोग आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं कि कौन सा हमें ट्रेड करना है, कौन सा ट्रेड हमें नहीं करना है। तो ये एक बहुत ही स्पेशल सीक्रेट सॉस मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से स्कैनर का हम लोग यूज कर सकते हैं नेक्स्ट डे में आने वाले मूव्स को आइडेंटिफाई करने के लिए। अभी तक के लिए आप जाइए एनएसई की वेबसाइट पे, डेफिनेटली Stocks को निकालिए, कमेंट करके बताइए कि कल कौन कौन से Stocks में मूव आ सकता है डेफिनेटली। और अगर आपको कोई डाउट आ रहा है तो वो भी बताइएगा। ये भैया सिंपल सी स्ट्रेटजी है। अब मैं वीडियो खत्म करने से पहले आप लोगों को दिखा देता हूँ एक stock के चार्ट के ऊपर किस तरीके से मैं यहाँ पे आपको चीजें समझाना चाह रहा हूँ, क्योंकि जब हम चार्ट देखते हैं तब हमें और बेहतरीन तरीके से समझ में आता है। तो गाइस अब चलते हैं चार्ट के ऊपर फटाफट से और जानते हैं किस तरीके से हमारे रूल्स को हमें अप्लाई करना है। तो यहाँ पे हम लोगों ने ले रखा है कहीं ना कहीं टाटा स्टील का डेली का चार्ट, और जो चीज ऑब्जर्व करने वाली है वो ये है कि इस पूरे सिनेरियो में मैं बात करने वाला हूं इस कैंडल की। क्यों मैं बात करने वाला हूं इस कैंडल की, चलिए फटाफट से वो भी जान लेते हैं। यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा कि मार्केट में हमें देखने के लिए मिला करीब करीब चार परसेंट का मूव के आसपास टाटा स्टील में, और टाटा स्टील है निफ्टी फिफ्टी में। निफ्टी फिफ्टी में अगर आपको चार परसेंट का intraday मूव देखने के लिए मिला, डेफिनेटली ये stock आया होगा टॉप फाइव गेनर्स में। तो ये हमारे लिए नेक्स्ट डे के लिए आ जाता। अगर मैं बात करके चलूं कि नेक्स्ट डे हमें कौन कौन से stock को ट्रेड करना है ऑन the upper side. साथ ही साथ में एक बार हमने नंबर वन क्या कर लिया, हमने stock को सिलेक्ट कर लिया। नंबर दो, अब हमें करनी है ट्रेंड की एनालिसिस। देखिए ट्रेंड एनालिसिस बहुत ही सिंपल है। मार्केट कहीं ना कहीं अपना ही ट्रेंड बनाते हुए मूव कर रहा है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मार्केट ने अपने हाई को ब्रेक करके नया हायर हाई बनाया, साथ ही साथ में जो अपना लो है उसे ब्रेक करके मार्केट ने कहीं ना कहीं हमें बनाते हुए दिख रहा है हायर लो का पैटर्न के साथ मार्केट यहाँ पे मूव कर रहा है। अब यहाँ पे ऑब्जर्व आपको ये करना है कि मार्केट में हमें जब हमारा बड़ा शानदार मूव देखने के लिए मिला, टॉप गेनर जब मार्केट में आया टाटा स्टील की अगर बात की जाए तो वहां पे कहीं ना कहीं ब्रेकआउट का लेवल हमें देखने के लिए मिल रहा है। तो इस ब्रेकआउट लेवल के आसपास अगर मैं नेक्स्ट डे की बात करूं, जिस तरह हम लोग ट्रेड करेंगे, वहां पे मार्केट ने गैप अप ओपन दिया। क्या दिया? गैप अप ओपन दिया। तो वहां पे हमें क्या करना है, हमें वेट करना है हमारे लेवल पे रिट्रेसमेंट आने का। यही चीज कहीं ना कहीं ट्रेडर्स मिस करते हैं। अगर आपने एक लेवल बना रखा है तो आपको पेशेंटली वेट करना है, आपको पेशेंटली वेट करना है कि मार्केट उन लेवल्स तक आए, उन स्तरों तक आए, ताकि आपको एक बेहतरीन रिस्क रिवॉर्ड वाली एंट्री मिल सके। तो जब मार्केट यहाँ पे आपके स्तरों तक आता, आप डेफिनेटली एक एंट्री बना के चलते हैं और उसके बाद आप देखिए मार्केट ने क्लोजिंग दिया पॉजिटिव और कहीं ना कहीं ऊपर साइड में बिक दिया, जिसमें आपको एक अच्छा मुनाफा देखने के लिए मिलता। अगर आप एक परसेंट तक किसी भी stock में हासिल कर पा रहे हैं, इक्विटी में अगर आप लोग trading कर रहे हैं, कैश trading अगर आप लोग कर रहे हैं और वहां आप intraday में एक परसेंट मूव कैच कर लेते हैं, फिर चाहे वो कोई भी stock हो, तो डेफिनेटली आपकी trading है वो बहुत ही शानदार है और आपका सिस्टम बहुत ही शानदार तरीके से काम कर रहा है। और यही आपको यहाँ देखने के लिए मिलेगा कि मार्केट में नेक्स्ट दिन अगर हम अपने लेवल से बाई करके चलते हैं तो at least point eight to one percent के आसपास हम लोग हासिल कर लेते हैं। इस तरीके से आप लोग जान सकते हैं कि कौन से stock हमें अगले दिन के लिए ट्रेड कर रहे हैं। ऑब्जर्व करने वाली बात यह भी है कि मार्केट ने होल्ड किया अपने ब्रेकआउट को लेवल की, अगले दिन भी हमें एक मूव देखने के लिए मिला जो कहीं ना कहीं हमारे लेवल तक आया, उसके बाद एक अपसाइड का विक बनाया, वहां भी हम ट्रेड कर सकते थे। साथ ही साथ में कम से कम नेक्स्ट टू टू थ्री डेज तक हमारा लेवल वैलिड रहा और वहां पे हमारी trading कंटिन्यूअसली की जा सकती थी। तो एक पॉइंट आपने यहाँ ये भी नोट कर लिया कि अगर कोई stock पर्टिकुलरली टॉप गेनर में आ जाता है और वहां पे आपको उसका पॉइंट मार्केट स्ट्रक्चर समझ में आता है, मार्केट एक अच्छे ट्रेंड में चल रहा है, या फिर आपको उसका प्राइस स्ट्रक्चर समझ में आता है, तो नेक्स्ट टू टू थ्री डेज के लिए आप उसे अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हैं, कहीं ना कहीं उस पर ट्रेड्स बनाने के लिए देख सकते हैं, अपॉर्चुनिटी का वेट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही, बट डेफिनेटली आने वाले वीडियोस में हम जानेंगे कि किस तरीके से हमें किसी स्कैनर का यूज करना है टू stock आइडेंटिफिकेशन के लिए। किस तरीके से हमें स्कैनर्स का यूज करना है, कैसे हमें stock को आइडेंटिफाई करना है, आने वाली वीडियो में डेफिनेटली हम लोग जानने वाले हैं। तब तक के लिए आप stocks को आइडेंटिफाई करिए, कमेंट में बताइए, और साथ ही साथ में अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो डेफिनेटली अपने दोस्तों के साथ share करिए। मिलते हैं तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में।